Getting to know computers के spoken tutorial में आपका स्वागत है। इस tutorial में हम computer के अनेक भागों के बारे में सीखेंगे। हम अनेक भागों को जोड़ना भी सीखेंगे। समान्यता दो प्रकार के computers होते हैं। desktop या व्यक्तिगत computer और laptop। आजकल tablet PCs या tabs भी बहुत लोग प्रिये हैं। Computer के कारे एक computer अपने आकार के निर्पेक्ष 5 प्रमोक कार्यों को कर्यानवित करता है। यह input के माध्यम से data या निर्देशों को सुईकार करता है। यह user की आवशक्ता के अनुसार data को संसाधित करता है। यह data को संचित करता है। यह आउट्पुट के रूप में परिणाम देता है, यह कंप्यूटर के अंदर सारे ओपरेशन्स नियंत्रित करता है, कंप्यूटर की बेसिक ओर्गनाईजेशन यानि मूल्भुद रचना इस ब्लॉक डायग्राम में दर्शाई गई है, इनपुट यूनिट, सेंट्रल प्रॉसेसिंग यूनिट, आउट्पुट यूनिट, इनपुट यूनिट डेटा और प्रोग्राम को कंप्यूटर में विवस्थत धंग से प्रविश्ट करने में मदद करता है, Keyboard, Mouse, Camera और Scanner कुछ Input Up करण है Central Processing Unit Operations जैसे Arthematic और Logical Operations क्रियानवित करता है और Data और निर्देशों को संचित करता है विशिष्ट रूप से Central Processing Unit या CPU इस प्रकार का दिखता है इसमें Unit के आगे और पीछे बहुत से Ports होते है हम थोड़ी देर में उनके बारे में सीखेंगे ये Data और निर्देश लेता है, उन्हें संसाधित करता है और Output या परिणाम देता है Operations को क्रियानवित करने को Processing कहते हैं फिर Data और निर्देशों के साथ Output Storage Unit में संचित किया जाता है Unit जो Data से परिणाम उत्पादन की प्रकिरिया का समर्थन करती है उसे Output Unit कहते हैं Monitor और Printer कुछ Output उपकरन है समाने तहा एक Desktop Computer चार मुख्य भाग रखता है Monitor, CPU, Keyboard और Mouse Camera, Printer और Scanner भी Computer से जोड़े जा सकते हैं यह Monitor या Computer Screen है जैसा हम इसे कहते हैं यह TV Screen की तरह दिखाई देता है यह Computer की Visual Display Unit है यह Computer के User Interface को दर्शाता है Keyboard और Mouse प्रयोग करके आप अनेक प्रोग्राम खोल कर Computer के साथ इंटरेक्ट कर सकते हैं Keyboard, Computer में Text, Characters और अन्य Commands को प्रविष्ट करने के लिए डिजाइन किया गया है यह Computer Mouse है विशिष्ट रूप से इसमें दो क्लिक होने वाले बटन और उनके बीच एक Scroll बटन है बाया माउस बटन दबा कर बहुत सी प्रकरियाईं सक्रिये होती है दाया माउस बटन दबा कर गैर मानक प्रकरियाईं जैसे Shortcuts सक्रिये होते हैं माउस वील स्क्रोल बटन घुमा कर स्क्रोल उपर या नीचे करने में उप्योग होता है Computer Mouse कीबोर्ड के अलावा कम्प्यूटर से इंटरेक्ट करने का एक वैकलपिक रूप है अब CPU के अनेक भाग देखते हैं CPU के आगे एक मुख्य बटन है जो Power On स्विच है Computer खोलने के लिए इस स्विच को दमाने की जरूरत है एक Reset बटन भी होता है जो जरूरत पढ़ने पर Computer को दोबारा चलाने में सहायक होता है आगे की तरफ आप दो या अधिक USB पोर्ट और एक DVD, CD, ROM, Reader, Writer भी देखेंगे USB पोर्ट कम्प्यूटर में Pen Drives लगाने में उप्योग होते हैं और DVD, CD, ROM, Reader, Writer एक CD या DVD को Read या Write करने के लिए उप्योग होता है अब Computer के पीछे देखते है पीछे के पोर्ट कम्प्यूटर के अन्य उपकरणों को CPU से जोड़ने में उप्योग होते हैं यह Cables उप्योग करके होता है CPU के अंदर बहुत से भाग है जब Computer चलता है तो सारे भाग कारे करते हैं और गर्म होते हैं पीछे के पंखे भागों को ठंडा करने के लिए हावा का प्रवाहा देते हैं अन्य था ज़्यादा गर्म होने से CPU को नुकसान हो सकता है प्राया डेटा की शती भी हो सकती है यह Case Cooling Fan है यह CPU को समाने तापमान पर रखता है और ज़्यादा गर्म होने से बचाता है Power Supply Unit को PSU भी कहते हैं यह कंप्यूटर को पावर देता है अब अनिक भागों को CPU से जोड़ोना सीखते हैं सारे भागों को दर्शाय गए की तरहां टेबल पर रखें सारे केबल को दर्शाय अनुसार टेबल पर रखें पहले मोनिटर को CPU से जोड़ते हैं पावर केबल को दर्शाय अनुसार मोनिटर से जोड़ें अब दूसरे सिरे को Power Supply सोकेट से जोड़ें यह CPU का पावर केबल है इसे दर्शाय अनुसार CPU से जोड़ें फिर इसे power supply socket से जोड़े, आगे दर्शाय अनुसार keyboard केबल को CPU से जोड़े, keyboard का port आम तौर पर परपल रंग का होता है, आप mouse को हरे रंग के port से जोड़ सकते हैं, पेकलपिक रूप से आप USB कीबोर्ड और mouse को भी USB port से जोड़ सकते हैं, बाकी के USB ports, pen drives, hard drives आदी को जोड़ने के लिए उप्योगिये जा सकते हैं, यह LAN केबल है और यह LAN port है, यह wired connection है जो computer को network से जोड़ने की अनुमती देता है, LAN केबल का दूसरा सिरा, modem या Wi-Fi router से जोड़ते हैं, आप Wi-Fi connection को configure या स्थापित करने के बारे में अन्य टुटोरियल में सीखेंगे, जब LAN port सक्रिये होता है और गतिविती प्राप्त करता है तो LED light टिम्टिमाती है, आप देख सकते हैं कि CPU पर अन्य serial ports हैं, यह PDAs, modem या अन्य serial उपकरणों को जोड़ने के लिए उप्योग होते हैं, आप देखेंगे कि CPU पर कुछ parallel ports भी हैं, यह उपकरण जैसे printer, scanner आदी को जोड़ने के लिए उप्योग होते हैं, अब audio jacks देखते हैं, गुलावी रंग का port, microphone जोड़ने में उप्योग होता है, नीला port, line in जैसे radio या tape player को जोड़ने में उप्योग होता है, हरा port, headphone, speaker या line out को जोड़ने के लिए उप्योग होता है, अब सारे उकरण जोड़ने के बाद computer चलाते हैं, सबसे पहले monitor और CPU के power supply बटन्स खोलें, अब monitor पर power on बटन दबाएं, और फिर CPU के आगे वाला power on switch दबाएं, समान्यता, जब आपका computer पहली बार खुलता है, तो आप काले screen पर शब्दों की कुछ line देखेंगे, यह bio system है, जो निम्न जानकारी प्रदर्शित करता है, computer की central processing unit के बारे में, computer के पास कितनी memory है के बारे में जानकारी, और hard disk drives और floppy disk drives के बारे में जानकारी, BIOS, software है, जो CPU को सबसे पहला नरदेश देता है, जब computer सबसे पहली बार खुलता है, operating system को load करने की पूरी प्रकरिया को computer की booting कहते हैं, जब सारी जरूरी जाचे पूरी हो जाती हैं, तो आप operating system के interface को देखेंगे, यदि आप Ubuntu Linux user हैं, तो आप ऐसा screen देखेंगे, और यदि आप Windows user हैं, तो आप ऐसा screen देखेंगे, अब संशिप्त रूप से laptop देखते हैं, laptops portable और compact computers हैं, एक laptop इतना हलका और छोटा होता है कि उसको आसानी से गोध में रखकर काम कर सकते हैं, अता इसे laptop कहते हैं, यह भी desktop computer की तरहां समान भाग रखता है, जिसमें सम्मिलित होते हैं, एक display, एक keyboard, एक touchpad जो निर्देशित और संचार करने का उपकरन है, एक cd, dvd, reader, writer और mic और speakers single unit में बने हुए हैं, इसमें LAN ports और USB ports भी हैं, यहां एक video port है, जिसको उपयोग करके laptop से projector जोडा जाता है, audio jacks, mic और headphones के icons में आसानी से पहचानने योग हैं, यह laptop में अंतर नहित cooling fan है, यह laptop को ज्यादा गर्म होने से बचाता है, laptop AC adapter के माध्यम से बिजिली से संचालेत होता है, और इसमें एक charge होने वाली बैटरी होती है, आतहा यह portable है और एक विदुत स्रोथ के बिना उपयोग किया जा सकता है, इसको सारांशित करते हैं, इस टुटोरियल में हमने निमन सीखा, desktop और laptop के अनेग भागों के बारे में और desktop के अनेग भागों को कैसे जोड़ें, निमन लिंक पर उपलब्द वीडियो देखें, यह spoken tutorial project को सारांशित करता है, अच्छी bandwidth ना मिलने पर आप इसे डाउनलोड करके देख सकते हैं, spoken tutorial project team spoken tutorials का उपयोग करके कारेशालाएं चलाती है, ओनलाइन टेस्ट पास करने वालों को प्रमाण पत्र देते हैं, अधिक जानकारी के लिए एक रपया, contact at spoken-tutorial.org पर लिखें, spoken tutorial project, talk to a teacher project का हिस्सा है, कि भारत सरकार के MHRD के ICT के माध्यम से राश्ची साक्षर्ता मिशन द्वारा समर्थित है, इस मिशन पर अधिक जानकारी spoken-tutorial.org slash nmeict-intro पर उपलब्ध है, IIT Bombay से मैं श्रुती आर रहें, आपसे विदा लेती हूं, हमारे साथ जोडने के लिए धन्यवाद.